हेलो फ्रेंज नमस्ते कैसे हैं आप सब और आज हम यूज करेंगे स्पेशली सर्दियों के लिए तो इसके लिए मैंने एक पुरानी लेंगी ले लिए है जो इस तरह की वेलबेट टाइप की पेंड थी चोटे बचों की तो मैंने उसे ले ली है और उसके उपर इस तरह से मे यहां पर मैंने मेरी स्लीपर ली है और उसी के तरह से मैंने उसे कट कर लिया है दोनों साइट से एक एक जो स्लीपर का मिजरमेंट था उससे एक एक इंच मैंने ज्यादा कट किया है और इसी तरह से हमने एक साइट से दो और दूसरी साइट से ही भी दो पाट कट कर लेने हैं जो हमने दो पाट कट किये इसी तरह हमें दूसरे दो करने हैं और अब इसके अंदर आप चाहे तो फॉम सेट भी डाल सकते हैं या कोई या टोवेल जितना कोई भी उटा कपला इसके अंदर डालना चाहें तो डाल सकते हो और यहाँ पे वह मैंने सौपिंग बेग का यूज क कि इसकी उपरamı่ंने चिका ख़ा जशिके है द मारके के नापक कट किया तो कि कमरा ते साइड का इस तरह से नापक तो चुका है अब इसका उपर हमें इस तरह से रखना और फिर स्टिच कर लेना है back एक पारल दोसे ये डिला तो हमारे दोनों पाट कट होके स्टिच होके रेडी है अब हमें क्या करना है एक और इसी के मेच्शिक कपड़ा हमें और लेना है यहाँ से मैंने 8 इंच लिया है और इस इस तरह से पूरा कट कर लिया रहा लंब़ाई हमें इसी के नाप लेनिये हैं लेकिन जो हमें पाग ज्यादा खुला रखना है उसे यहाँ हमें थोड़ा दो रखना है तो मैंने यहाँ से एट इंच लिया है और अब हमें क्या करना यह जो आठ कैना जो इस तरह से ब्रेश बैश में से वोल्ड कर लेना है और फ़ल्ड करने के बाद उपर की सहा हमें रौंड्ड सेत लेक्ति देने है यहां से । और अब हमें नेचे की साइट से इस तरह सीधा कर लेना है एकदम से दोनु पार्ट को और उपर की साइट से नीचे हैं हमें 6 इंच इतना मेजरमेंट लेना है और फिर अंदर तक हमें windows यहां से तो हमें यहाँ पे वन इंच लेना है पूरा सीधा लाइन कर लेना है कट कर लेना है हमें एक दम अच्छे से इसे पकड़के वहां पे कट लगाना है ताकि हमारा दोनों पार्ट सईसे एक ही नाप में कटे हमारे दोनों पार्ट में इस तरह से कट लग चुका है not और हमें इसी तरह दो और कर लेना है c ato हो चुके हैं अब हमें एक दूसरे के ऊपर ये पाट को उल्टा रखना है और यहां से लेकि आंतक हमें स्टिच कर लेना है दोनों इस तरह से और इसके अंदर हमें थोड़ा-थोड़ा कट मार्ट लगा लेने हैं और फिर उसे उल्टा करके हमें दोनों पाट को जो हमने स्टिच लगाया जहां पे जोड़ाये वहां पे सतर से दोनों को सेंट्रा में पकड़के पूरे राउंड में इस तरह से ढ़ा दोनों में उर्टागर के ऑपर स्डिच लगा, इस हमारे अभ दोनों पार्ट इस तरह से रखी है अब क्या करना तो कुए किए हैं इसे और पर इससे कर लेना है तो जो हमारा जोड लगाया हुआ है उसे पीछे की साइट सेंटर में और उसी के उपर वाला पाट जो है सेंटर निकाल के हमें उपर का सेंटर में अटेच कर लेना है पूरे राउंड में इस तरह से हमें अटेच करते जाना है कि इस तरह से हम अटेच करते जाएंगे तो पूरे राउन में अच्छे से अटेच हो जागा यह हमारा पें जोट हो चुका है अभी से हमें सीधा कर लेना है तो देखिए हमारे सर्द्यों के लिए बहुत ही प्यारी मोजो की जोड बंच के रैडी है पेर तो यह बहुत ही काम आते हैं हमें और बहुत ही यूसपूल है तो आपको हमारे यूदिव कैसा लगा हमें कमेंटर की जरूर बताएगा लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हां सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना बुलिएगा अगर आप हमारे चैनल पें नए है तो बेला एकन भी जोड़ से पड़ा दपार पहला है तो हमें गोस्टिए झसना गया पार हमें जोलि एूर दापको हमारे आ उर ना शा कमें जा आपको में बाइब हमारे उयरूर दाभ करना हमारे जग जार्यृर बालों क问 अ पार बालो एकरैर ना सब्सक्तित के अइस आपको हमारो ना बहां किonosiu का ब